हेलो एवरीवन तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ गेहूँ के आटे से बनने वाला एक बहुत ही नया और यूनिक पकौड़े की recipe. इस बरसात के मौसम में इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो तो आपको ज़रूर पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम एक बोल लेंगे, इसमें 250 ग्राम wheat flour लेंगे, यानी गेहूँ का आटा। वन टीस्पून जो है तो ज़ीरा लेंगे, हाफ़ टी स्पून अजवाइन लेंगे, वन टीस्पून कलौंजी लेंगे, नमक लेंगे अपने स्वाद के अनुसार, वन टेबल स्पून सफ़ेद तिल लेंगे और वन टीस्पून जो है तो लाल मिर्च पाउडर लेंगे, टू टेबल स्पून धनिया पत्ता लेंगे, वन टेबल स्पून जो है तो पुदीने का पत्ता लेंगे। दोनों को चॉप करके लेना है। अभी थोड़ा थोड़ा वाटर डालेंगे और इसे एक छोटे से हैंड विप से बढ़िया तरीके से हमें मिक्स करना है। तो धीरे धीरे मिक्स करना है ताकि इसके अंदर के जितने भी लम्स हैं वो सारे निकल जाए। थोड़ा थोड़ा हम पानी डालेंगे, मिक्स करेंगे। अब इस टाइम पे हम पचास ग्राम जो है तो इसमें बेसन डालेंगे। अगर आपको ग्राम से समझ में ना आए तो एक कप या आधी कटोरी आप बेसन डालेंगे ताकि जो है तो इसमें बाइंडिंग भी अच्छी है और इसका कलर भी चेंज हो जाए। तो इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे, थोड़ा थोड़ा वाटर डालते हैं और इसकी कंसिस्टेंसी हमें इस तरीके की रखनी है। जैसे हम आलू बोंडा या वड़ा बनाते हैं ना, बटाटा वड़ा, तो उसका जो बेसन होता है ना उस तरीके की कंसिस्टेंसी। अब इसे साइड में रख देंगे। अब गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक पैन रखेंगे, टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे, वन टीस्पून ज़ीरा डालेंगे, हाफ टी स्पून जो सरसों के दाने जो मस्टर्ड होती है वो डालेंगे, वन अनियन को जो है तो हमने कद्दूकस कर लिया वो डालेंगे। इसे थोड़ा सा सौते करेंगे, हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा इसे हमें पकाना नहीं है। अब यहाँ पर दो से तीन मिनट के बाद में वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे, इसे भी अच्छे तरीके से पकाएंगे ताकि जो है तो इसका कच्चापन सारा निकल जाए। अब गैस की फ्लेम को कम कर देंगे, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून जो है तो धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून जो है तो हल्दी पाउडर डालेंगे। इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। वन टीस्पून भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर डालेंगे, 250 ग्राम आलू को हमने बॉईल कर लिया और इसे कद्दूकस कर लिया वो डाल देंगे। गैस को फ्लेम को एकदम स्लो कर देंगे। वन से टू टेबल स्पून धनिया पत्ता डालेंगे, नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार, अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब इस टाइम पे हम गैस बंद कर देंगे क्योंकि आलू को अच्छे तरीके से हमने बॉईल किया और मसालों को बढ़िया तरीके से पका लिया। अब गैस का फ्लेम अगर शुरू रखेंगे तो ये मसाला जल जाएगा। अब एक फील, ये जो फीलिंग है इसे एक बोल में निकालेंगे। अब यहाँ पर हमने जो है ना तो अनियन लिया, अनियन को इस तरीके से चॉप कर लेंगे, यानी इस तरीके से कट करेंगे कि इसके छोटे छोटे पतले पतले स्लाइस करेंगे। उसके ऊपर हम शेज़वान सॉस लगाएंगे या फिर आप आपके पास जो भी सॉस पसंद हो आप लगा सकते हैं। हमने यहाँ पे शेज़वान चटनी लगाई या टोमेटो सॉस लगा सकते हैं, इमली की चटनी, पुदीने की चटनी, जो भी आपके पास लगा लेंगे। उसके ऊपर जो हमने आलू की फीलिंग बनाई है ना वो अच्छे तरीके से लगा देंगे। और इस तरीके से जो है ना तो हम सारे पकौड़ों को बनाकर रख देंगे। है ना एकदम यूनिक और नए तरीके का पकौड़ा। तो इस तरीके से हम सारे पकौड़ों को शेज़वान चटनी लगाएंगे, उसके ऊपर आलू की फीलिंग लगाएंगे और एक प्लेट में निकाल कर रख देंगे। अब यहाँ पर जो है तो हमारा गेहूं के आटे का जो बैटर है वो भी अच्छी तरीके से रेस्ट हो चुका है। उसमें एक पकौड़े का स्लाइस डालेंगे, यानी अनियन का स्लाइस डालेंगे और एक चम्मच से उसको ऊपर नीचे डिप कर देंगे और गैस ऑन करेंगे। गैस पर जो है तो एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें ऑयल इतना डालेंगे कि ये पकौड़े अच्छी तरीके से डिप हो जाए और मीडियम फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे। ना तो फुल फ्लेम पर फ्राई करेंगे, ना स्लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे। बस इस तरीके से एक चम्मच से पकौड़ों को हम डुबोते जाएंगे, यानी अनियन को डुबोते जाएंगे और इसमें डालते जाएंगे। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात, बिल्कुल भी मीडियम फ्लेम पर, जो स्लो फ्लेम है उस पर नहीं रखना, मीडियम फ्लेम पर हमें फ्राई करना है। तो बस इस तरीके से सात से आठ मिनट में ये पकौड़े बहुत ही जल्दी से फ्राई हो जाते हैं और यकीन मानिए इसका जो टेस्ट है इतना ज़्यादा ऑसम और फैंटेस्टिक होता है कि अगर आपने इस बरसात के मौसम में इस तरीके का एक बार पकौड़ा बनाकर खा लिया तो हर दूसरे दिन यही पकौड़ा बनाकर खाना पसंद करोगे। तो अब हमारा जो सेकंड बैच है इसे फ्राई कर लेंगे। लगभग हमने चार से पाँच मिनट इसे फ्राई किया। चार से पाँच मिनट में बहुत ही बढ़िया ये पकौड़े फ्राई होकर रेडी हो चुके थे। अब एक सर्विंग डिश लेंगे, उसमें एक कटोरी में हम इमली की चटनी लेंगे, उससे ये जो पकौड़ा है तो सर्व करेंगे। बरसात के मौसम में ज़रूर से इस पकौड़े की रेसिपी को एक बार ट्राई कीजिएगा। तो I hope guys आपको सुपर डिलीशियस रेसिपी पसंद आई। अगर आपको रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।